दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं F block element and इस चैप्टर के वेटेज की बात करें तो इससे जो है आपको एक से दो question every MSc chemistry entrance के में जो है आपको पूछा जाता है। एंड ये बहुत एक ईजी चैप्टर है, यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा ध्यान दोगे तो आपको जो है सारे क्वेश्चंस बहुत ईजिली तरीके से जो है सॉल्व भी हो जाते हैं। तो इसलिए आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को जो है एंड तक देखना एंड उससे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर के आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन जो है आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या है, F Block एलिमेंट हम कहते किसे हैं? F Block एलिमेंट उसे कहते हैं जिसका लास्ट इलेक्ट्रॉन जो है आपका एफ ऑर्बिटल में एंड होता है, यानी एफ ऑर्बिटल में जिसका लास्ट इलेक्ट्रॉन जाता है उसे हम F Block एलिमेंट्स कहते हैं। तो इसमें दो सीरीज होती है, एक लेंथेनाइड्स होती है, एक एक्टिनाइड सीरीज होती है। तो मेनली जो एग्जाम्स में आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं वो आपको लेंथेनाइड से ही देखने को मिलते हैं, एक्टिनाइड से बहुत कम मिलते हैं। इसलिए हमारा जो मेन फोकस वाला पार्ट होगा वो हमारा लेंथेनाइड्स में होगा। तो सबसे पहला यहाँ पे क्या है आपको दिया हुआ जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो यहाँ पे आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो हम जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जान लेते हैं तो ये क्या होता है, N minus two F one two fourteen, N minus one D zero और one and N S two, ये होता है मेनली आपका। ओके, एंड यहाँ पे अगर एन सेल की बात करें तो इसे अल्टीमेट सेल कहा जाता है and N minus one cell को जो है पेन अल्टीमेट सेल कहा जाता है एंड एन माइनस टू जो सेल होता है उसे एंटी पेनल्टीमेट सेल कहा जाता है। ओके, ये सेल का कुछ मैं आपको यहाँ पे डेटा दे रहा था। यहाँ पे जो तीन चीज़ें मैंने यहाँ पे ले रखी है, N, N minus one and N minus two, उनके बारे में जो है मैं आपको यहाँ पे जानकारी दे रहा था। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करते हैं मैजिक नंबर के बारे में, because इससे जो है आपको यहाँ पे जो है न्यूक्लियर केमिस्ट्री में आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। देखो मैजिक नंबर क्या कहते हैं यहाँ पे, a nucleus is more stable than the average जो है आपका यहाँ पे the average if the number of neutrons and जो है आपका प्रोटॉन्स आर इक्वल टू जो है आपका ये जो नंबर आपको दिया हुआ है दो आठ बीस अट्ठाईस पचास बिरासी जो एक सौ छब्बीस है, ये आपका मैजिक नंबर होते हैं। अगर देखो जैसे कि आपको पता है जो F Block एलिमेंट्स होते हैं, ओके, F Block एलिमेंट्स में जो है कुछ कुछ यहाँ पे जो एलिमेंट्स होते हैं वो रेडियो एक्टिव होते हैं एंड रेडियो एक्टिव होने के कारण जो है यहाँ पे आप ये कह सकते हो कि यहाँ पे रेडियो एक्टिव सब्सटेंस भी पाए जाते हैं। तो उसमें जो है उसमें से आपको पूछा जाएगा कौन सा एटम जो है यहाँ पे न्यूक्लियस जो है सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। तो आपको एग्जाम से पूछा जाए तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जिसका नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स या फिर प्रोटॉन्स जो हो वो इक्वल टू मैजिक नंबर जो होता है ना, उससे कहते हैं हम यहाँ पे क्या होता है सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। तो आपको स्टेबिलिटी के ऊपर में जो है एग्जाम में कभी कभी क्वेश्चन आते हैं कि यहाँ पे एग्जाम्पल देख लो, पीबी जो है 82 एंड 208। तो यहाँ पे देखो 82 आपका एक जो है मैजिक नंबर है, तो अभी तक तो ये स्टेबल है, लेकिन यहाँ पे ये क्या है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है। अब नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की बात करें तो 208 माइनस 82, तो ये भी जो है 126 आ गया, जो कि एक मैजिक नंबर है। मतलब ये बहुत ज़्यादा जो है आपका स्टेबल होता है ये कम्प्लेक्स। तो यहाँ पे ये मैजिक नंबर होने के कारण जो है ये कम्प्लेक्स को एक एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी जो है मिल जाती है। अब लेंथेनाइड्स के बारे में बात करते हैं हम यहाँ पे, तो जो, जो भी लेंथेनाइड्स होते हैं ना, सारे लेंथेनाइड्स जो होते हैं आपके नेचुरली ऑकरिंग होते हैं एक्सेप्ट पीएम। ओके, पीएम का जो भी नाम होगा फुल फॉर्म मैं भी बता दूंगा। यहाँ पे जो है एक्सेप्ट पीएम जो है सारे जो है आपके नेचुरली अकरिंग यहाँ पे लेंथेनाइड्स होते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे बात करना है हमें कि लेंथेनाइड्स अगर हम पढ़ रहे हैं तो उसमें जो है हमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है या फिर जो भी सारे एलिमेंट्स हैं उसे जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, because, because lanthanides में जो है आपको वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है।
तो लेंथेनाइड्स को याद करने की ट्रिक मैंने एक ऑलरेडी दे रखी है, ओके, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर आप जो है सर्च वगैरह करके भी चेक कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो आप देख सकते हो। सबसे पहले जो यहाँ पे देखो लेंथेनाइड्स के यहाँ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप चेक करो तो एटॉमिक नंबर जो है फिफ्टी सेवन से स्टार्ट होता है। एंड यहाँ पे देखो सबसे पहले मैंने बोला कि यहाँ पे जो है आपका एक इस तरीके से जेनॉन होगा, ओके, एंड उसके बाद मैंने बोला था एन माइनस टू, यहाँ पे जो है N minus two one two मतलब जीरो टू फोर्टीन इस तरीके से होता है। एंड उसके बाद में five D zero one and six six S two होता है। तो सबसे पहले लेंथेनाइड्स में जो है इलेक्ट्रॉन जो है आपका फाइव डी वन में होता है, देन सिक्स एस टू होता है। एंड सेरियम का जो है यहाँ पे क्या होता है, फाइव डी में वन चला जाता है एंड फोर एफ में वन चला जाता है एंड सिक्स एस पे जो है टू होता है। एंड यहाँ पे पी आर की अगर हम बात करें तो देखो पी आर में क्या होता है, डी में फिर जीरो चला जाता है, मतलब डी के इलेक्ट्रॉन जो है एफ में ही सारे चले जाते हैं एंड ये एफ थ्री हो जाते हैं। फिर एन डी के लिए केसेस में अगर आप चेक करो तो यहाँ पे फोर एफ फोर हो जाता है एंड फिर से जो है मतलब देखो वन एंड टू में बस डी के पास इलेक्ट्रॉन होता है एंड उसके बाद में जो है डी के पास में इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं। अप टू जो है यहाँ पे चेक करोगे तो यहाँ फाइव चले आए पी एम के लिए, पी एम में four F five, five D zero ही रह गया। फिर एस एम के लिए देखो four F six and five D zero ही रह गया। एंड उसके बाद में जो है यहाँ पे ई यू के लिए अगर आप चेक करोगे तो फोर एफ सेवन एंड यहाँ पे जो है सिक्स एस टू रह गया। एंड गैडोलियम के अगर आप चेक करो तो यहाँ पे देखो यहाँ पे फोर एफ सेवन हो गया एंड यहाँ पे जो है आपका इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है फाइव डी जो है आपका वन आ गया। अब नेक्स्ट केस में जो है टीबी के केस में जो है यहाँ पे फिर से देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपका यहाँ पे होता है फोर एफ नाइन, मतलब देखो फिर से जो है यहाँ पे जो है क्या है कि यहाँ पे जो है डी में इलेक्ट्रॉन आया, लेकिन यहाँ पे नेक्स्ट केस में जो है यहाँ पे एफ इलेक्ट्रॉन आता है, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा जो है अजीब टाइप का जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है। लेकिन यहाँ पे देखो समझने वाली बात मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, ओके। यहाँ पे देखो टीबी के केसेस में एफ पे इलेक्ट्रॉन होता है, डीवाई के केसेस में जो है फिर से एफ पे इलेक्ट्रॉन होता है, एंड एच ओ के केस में भी जो एफ पे इलेक्ट्रॉन होता है, एंड ई आर के केस में जो है आपका यहाँ पे एफ पे इलेक्ट्रॉन होता है, टी एम के केस में भी एफ पे होता है, एंड उसके बाद में जो है Y B and E L U के केस में जो है यहाँ पे डी पे भी इलेक्ट्रॉन होता है। लेकिन याद करने वाली बात यहाँ पे क्या है, देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या है, शुरू के जो है दो यहाँ पे दिया हुआ है लेंथेनियम एंड सीरियम, उसमें डी पे इलेक्ट्रॉन होगा, फिर किसी में नहीं होगा, यहाँ पे चले आना। एंड उसके बाद में जो है आपका जो ई यू हो जाता है, ओके, जो आपका यहाँ पे हाफ फील्ड जहाँ पे फिल हो जाता है, हाफ फील्ड के बाद में जो है लगभग आपको एक ही में इलेक्ट्रॉन देना है। यहाँ पे देखो अब ऐसा क्यों है, यहाँ पे समझने वाली बात मैं आपको बताता हूँ। बिकॉज हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन जो है बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है एंड हाफ फील्ड जो भी यहाँ पे स्टेबल होता है ना वो अपना हाफ फील्ड जो भी कॉन्फ़िगरेशन उसे खोना नहीं चाहता है। इसलिए ई के बाद में जो आपका एक इलेक्ट्रॉन आएगा वो आपका जो है नेक्स्ट वाला इलेक्ट्रॉन डी में चला जाता है, बिकॉज ये हाफ फील्ड हो जाता है फोर एफ सेवन वाला। एंड यहाँ पे देखो ये एक्जैक्टली जो है हाफ फील्ड हो जाता है। तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। एंड सबसे ज़्यादा स्टेबल की बात करें तो ई जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है बिकॉज ये हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन होता है। तो यहाँ पे देखो मेनली केस में जो है आपको यहाँ पे दो चीज़ें मैंने बोली, यहाँ पे डी का इलेक्ट्रॉन इसमें बस रहेगा ये वन और टू में, एंड उसके बाद में जो है जी डी के बाद में बस इलेक्ट्रॉन होगा डी पे। एंड उसके बाद में जो है इलेक्ट्रॉन और कहीं नहीं होगा एंड बस सिर्फ जो है यहाँ पे ल्यूटेटियम के केस में होगा एंड डी पे इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम केसेस में नहीं होते हैं। तो ये चीज़ें जो है इस तरीके से आप सीरीज को याद रख लेना। एंड यहाँ पे जो है आप बेस लाइन की तरह चेक कर सकते हो, लाइक यहाँ पे ई यू को जो है यहाँ पे बेस लाइन मान सकते हो जो कि हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन हो गया। एंड इसके ऊपर जाओगे तो यहाँ पे एफ की इलेक्ट्रॉन कम करते जाना एंड उसके बाद इधर जाओगे तो एफ की इलेक्ट्रॉन जो है इंक्रीज करते जाना, लेकिन यहाँ पे एक केस में बस डी की इलेक्ट्रॉन इंक्रीज कर लेना। तो ये इसका सीरीज एक इंपॉर्टेंट था जो कि मैंने आपको थोड़ा सा यहाँ पे समझाने की कोशिश की है। अब हम बात करने वाले हैं कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में जिसके ऊपर में जो है आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है लेंथेनाइड्स का वो प्लस थ्री मोस्ट स्टेबल होता है, लेकिन दो केसेस जो है यहाँ पे जो आपको मैक्सिमम क्वेश्चन देखने को मिलता है cerium four positive and T B four positive. अब ऐसा इसीलिए because C E four plus जो है फुल्ली फील्ड होता है। जैसे कि देखो यहाँ पे सी ई फोर प्लस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप चेक करोगे तो यहाँ पे देखो क्या है कि एस पे टू इलेक्ट्रॉन है, डी पे वन इलेक्ट्रॉन है, एफ पे वन इलेक्ट्रॉन है, मतलब चार इलेक्ट्रॉन अगर हट जाता है तो ये जेनॉन जो है यहाँ पे अपना बहुत ज़्यादा स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है, इसलिए सेरियम जो है प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में जो है प्रेजेंट होता है। एंड सिमिलरली जो है टी बी फोर प्लस में भी प्रेजेंट होता है। सेरियम के केस में अगर आप चेक करोगे तो यहाँ पे देखो एक्स ई एफ फोर होता है and T B four plus जो होता है आपका एग्जैक्टली हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे शो कर सकता हूँ टी बी के केस में, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो टीबी के केस में क्या होता है ना, ये टू इलेक्ट्रॉन है एंड नाइन यहाँ पे दिया हुआ है, फोर एफ जो है नाइन दिया हुआ है, तो नाइन से दो इलेक्ट्रॉन निकालो तो फोर एफ सेवन हो जाता है, मतलब ये भी जो है बहुत ज़्यादा स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन पहुँच जाता है। इसलिए सेरियम जो याद रखना प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है। एंड दो केसेस यहाँ पे दिया हुआ है ना, E U two plus and Y B two plus जो है, ई यू टू प्लस जब आपने दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दे देता है तो ये हाफ फील्ड हो जाता है, इसलिए स्टेबल होता है, एंड वाई बी जो है फुल्ली फील्ड हो जाता है। अब यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे समझाने वाली बात ये है कि जो E U two plus and Y B two plus होते हैं ना वो स्टेबल होते हैं, लेकिन आपको एग्जाम्स में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि एग्जाम्स में which pair having larger size than others, मतलब इस तरीके से जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि किनका जो है अदर स्पीसीज जब जो भी जोड़ा आपको दिया हुआ होगा, पेयर्स दिया होगा, उससे ज़्यादा साइज होगा। तो यहाँ पे आप ईजिली यहाँ पे कर लेना E U and Y B. अब ऐसा इसीलिए because जितने भी लेंथेनाइड्स होते हैं ना वो आपके प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में जो है यहाँ पे स्टेबल होते हैं या फिर प्रेजेंट होते हैं, लेकिन E U and Y B plus two oxidation state में प्रेजेंट होने के कारण जो है इनका जो है साइज ये प्लस थ्री वाले से जो है ज़्यादा हो जाता है, because आपको पता है प्लस टू वाले का साइज ज़्यादा आता है देन प्लस थ्री, तो इसलिए याद रखना इन दोनों का साइज जो है रेस्पेक्टिवली बाकी से जो है ज़्यादा होता है। अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट जो है ऑलवेज मोस्ट स्टेबल होता है। देखो जो जितने भी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट वाले कम्प्लेक्स होते हैं ना या फिर कंपाउंड्स होते हैं या फिर एलिमेंट्स होते हैं, बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हैं लेंथेनाइड्स के, because यहाँ पे देखो एल एन जो है प्लस फोर दिया हुआ है, तो ये जो है ऑलवेज चाहेगा कि ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में चला जाए, तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन जो है लूज कर देगा। अब जैसे ही इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो यहाँ पे जो है प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में चला जाएगा। अब यहाँ पे क्या हुआ है देखो ये इसका जो है रिडक्शन हुआ है, अब इसका रिडक्शन हुआ है मतलब जो है लेंथेनाइम जो भी प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में होते हैं वो आपका एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, याद रखना जो प्लस फोर में होते हैं वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। एंड यहाँ पे जो लेंथेनियम टू दिख रहा है आपको, ये आप चेक करो तो ये लेंथेनियम प्लस थ्री में चले गए, एंड यहाँ पे प्लस थ्री में चले गए तो एक इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे ये यहाँ पे क्या किया है इन्होंने, एक इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे लूज किए हुए हैं। अब लूज करने के बाद में जो है लेंथेनियम टू प्लस है जो है लेंथेनियम थ्री प्लस चला गया, अब प्लस थ्री में चला गया, इसी कारण जो है इसका यहाँ पे क्या हुआ, ऑक्सीडेशन हुआ। अब ऑक्सीडेशन होने के कारण जो है ये एक आपका रिड्यूसिंग एजेंट होता है, मतलब जिसका भी जो है ऑक्सीडेशन होता है तो वो एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है, एंड जिसका जो है आपका रिडक्शन होता है ना तो वो एक आपका जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। ओके, ये चीज़ को जो है आप यहाँ पे ध्यान देना। अब हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉम्प्लेक्स के बारे में, जिससे जो है आपको बार बार लगातार जो है बीएचयू जो है क्वेश्चन पूछता है, दिल्ली यूनिवर्सिटी जो है क्वेश्चन पूछता है। तो यहाँ पे देखो सेरिक अमोनियम नाइट्रेट, यानी सेरिक अमोनियम नाइट्रेट जो होता है आपका एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। अब ऐसा क्यों होता है, because cerium जो होता है प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट होता है, एंड आपको पता है लेंथेनाइड जो होते हैं प्लस थ्री में स्टेबल होते हैं। तो ये क्या कर सकता है, एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने के बाद में जो है सेरियम प्लस थ्री में जा सकता है, एंड जैसे ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में जो है चला गया आपका, जैसे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में चला गया तो यहाँ पे क्या हुआ, इसका रिडक्शन हो गया। अब रिडक्शन हो गया मतलब ये एक जो है आपका एक क्या है, एक, एक जो है आपका यहाँ पे ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाता है। तो ये बात याद रखना। एंड इसका जो है एक्वा सॉल्यूशन जो है, इसका सेरियम के जो है एक्वा सॉल्यूशन जो है एसिडिक होता है। ओके, एसिडिक होता है, एंड बहुत ज़्यादा जो है आपका ये कॉम्प्लेक्स जो है एक्वा सॉल्यूशन बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। ओके, इसका जो भी कॉम्प्लेक्स होता है बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है, इसीलिए जो है आपको एग्जाम्स में इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चंस पूछ जाते हैं। एंड यहाँ पे जो एम एन ओ थ्री जो है, एन ओ थ्री माइनस जो है, ये आपका एक एम पी डेंटेड लिगेंड है, एम बी डेंटेड लिगेंड है। लेकिन यहाँ पे सेरिक का जो है साइज जो है बहुत ज़्यादा बड़ा होने के कारण, because ये तो लेंथेनाइट्स है, यहाँ पे जो है आपका ये बाई डेंटेड लिगेंड की तरह एक्ट करता है, इसीलिए यहाँ पे सी ई एन ओ थ्री जो होल सिक्स है इसका कोऑर्डिनेशन नंबर जो है आपका ट्वेल्व होता है। तो ये कॉम्प्लेक्स से ही आपने देखा हमने कितने सारे क्वेश्चन जो है हमने यहाँ पे बना लिए, एंड इसी से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपको आते हैं। तो यहाँ पे सीई जो है यहाँ पे जो है आपका कोऑर्डिनेशन नंबर जो है ट्वेल्व होता है, इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब बात करने वाले हैं हम यहाँ पे थोड़ी सी मैजिक यहाँ पे जो है मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में। तो देखो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में अगर हम आप बात करें तो ग्राउंड स्टेट टर्म सिंबल के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जो है ई यू थ्री प्लस जो कि मैंने आपको जो है ऑलरेडी सिखा रखा है। तो ई यू थ्री प्लस क्या होता है, देखो four F seven five D zero six S two, तो यहाँ पे फोर एफ सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे इसका टर्म सिंबल निकालोगे तो क्या होता है, two two okay two S plus one L J होता है। ओके, ये होता है। एंड मैंने जे के बारे में आपको कोऑर्डिनेशन बताया था, जे का वैल्यू जो होता है एल माइनस एस होता है हाफ फील्ड के लिए, एंड एल प्लस एस होता है मोर देन हाफ फील्ड के लिए। ये मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है ब्लॉक सॉरी कोऑर्डिनेशन में। ओके, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब देखो यहाँ पे सिक्स इलेक्ट्रॉन, तो छह इलेक्ट्रॉन हमने यहाँ पे फिल कर दिया। अब इस केस में क्या होता है ना, ये इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे इसका वैल्यू होता है plus three plus two plus one zero one minus one minus two minus three होता है। ओके, यहाँ पर समथिंग मिसिंग है, यहाँ पे जो है minus one minus two minus three होता है। अब यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो एल की वैल्यू चेक करोगे ना, देखो यहाँ पे माइनस, यहाँ पे प्लस थ्री हो गया, प्लस टू हो गया, प्लस वन हो गया, प्लस यहाँ पे जीरो हो गया, प्लस सॉरी यहाँ पे माइनस हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस वन माइनस टू हो गया। तो minus one minus two minus one minus two cancel हो गया, ये आ गया आपका थ्री। थ्री मतलब क्या हो गया, ज़ीरो वन टू थ्री, यानी एस पी डी एफ हो गया। ओके, एल का वैल्यू जो है आपका सबसे पहले तो यहाँ पे थ्री आ गया। ओके, देखो यहाँ पे एल का वैल्यू जो है आपका थ्री आ गया। अब स्पिन की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, तो स्पिन के देखो यहाँ पे वन टू थ्री छः इलेक्ट्रॉन है, मतलब six into one by two, यानी हो गया आपका थ्री हो गया। स्पिन का वैल्यू आपका हो गया थ्री। अब जे की वैल्यू अगर आप बात करोगे तो जे की वैल्यू यहाँ पे लेस देन हाफ फील्ड है। ओके, तो ये एल माइनस एस हो गया एंड एल की वैल्यू थ्री हो गई एंड एस की वैल्यू अभी हमने कैलकुलेट किया, उसका वैल्यू जो है थ्री आ गया, मतलब यहाँ पे जीरो आ गया, मतलब जे का वैल्यू कैलकुलेट कर लिया एंड यहाँ पे एस का वैल्यू कैलकुलेट कर लिया। अब जो हम यहाँ पे टर्म, यहाँ पे जो है आपका टर्म सिंबल फाइंड करते हैं, तो क्या था two S plus one L J था। अब यहाँ पे देखो टू इंटू जो है यहाँ पे एस की वैल्यू थ्री है, three plus one and L का वैल्यू यहाँ पे थ्री है, मतलब एस पी डी एफ हो गया एंड यहाँ पे जे का वैल्यू अभी हमने फाइंड किया जीरो हो गया, मतलब टू थ्री six seven F zero हो गया। ये हो गया आपका term symbol and simply term पूछता तो ये सेवन एफ ही होता, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट एग्जांपल मैं यहाँ पे दिया हुआ हूँ। ओके, तो यहाँ पे आप इसे कैलकुलेट करना, यहाँ पे देखो यहाँ पे आंसर भी मैं दे दिया हूँ, फाइव आई एट होगा इसका आंसर, तो आप इसे सॉल्व करना। अब यहाँ पे मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेट करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। तो मैग्नेटिक मोमेंट के लिए जो है आपका फॉर्मूला होता है जी is equal to, ये फॉर्मूला नहीं है, ओके, यहाँ पे देखो क्या होता है, G is equal to three by two into यहाँ पे आपको दिया हुआ S into S plus one minus L into L plus one by two J plus one, ये जो है तो आपका फॉर्मूला होता है। एंड जस्ट मैंने आपको अभी स्पिन कैलकुलेशन समझाया, एल का वैल्यू जो है कैलकुलेशन करने सिखाया एंड जे का वैल्यू जो है मैंने अभी आपको कैलकुलेशन करने जो है आपको तुरंत यहाँ पे सिखाया है। ओके, अब यहाँ पर सबसे पहला एग्जाम्पल दिया हुआ देखो सी ई थ्री प्लस दिया हुआ। ओके, तो यहाँ पे इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है यहाँ पे आ जाएगा आपका, यहाँ पे फोर एफ वन हो जाएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन वन हो गया। अब इस वन इलेक्ट्रॉन के लिए जो है एस is equal to कितना आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा। एल का वैल्यू कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, because यहाँ पे जो है थ्री होता है तो यहाँ पे थ्री हो जाएगा। एंड जे का value L minus S, because ये लेस देन हाफ फील्ड है, मतलब यहाँ पे जो है three minus one by two यानी ये हो जाएगा आपका फाइव बाय टू हो जाएगा। तो यहाँ पे जे का वैल्यू भी हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया। अब देखो यहाँ पे क्या है, थ्री बाय टू इंटू जो है आपका वन बाय टू, because यहाँ पे देखो S into one by two plus one, because यहाँ पे एस इंटू जो होता है आपका एस प्लस वन होता है। तो यहाँ पे देखो क्या किया हमने, one by two into one by two plus one and यहाँ पे माइनस जो है आपका यहाँ पे क्या है, एल का वैल्यू थ्री है, तो three into three plus one हमने यहाँ पे लिख दिया, डिवाइड बाय जे का वैल्यू जो है टू इंटू जे का value five by two into five by two plus one हो गया। एंड इसे फर्दर अगर आप सॉल्व करोगे तो आपका मैग्नेटिक मोमेंट का जो है यहाँ पे जी का वैल्यू सबसे पहले देखो यहाँ पे आप, आपका आ गया, यहाँ पे जो आपका जी का वैल्यू, सॉरी मैंने एक चीज मिस्टेक कर दिया आपको यहाँ पे। सबसे पहले जो आपको यहाँ पे जी का वैल्यू कैलकुलेट करना होगा, जो मैग्नेटिक मोमेंट का जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया ना, ये होता है मैग्नेटिक मोमेंट का formula, mu is equal to जो होता है आपका G into root of J plus one होता है, so J into J plus one होता है। ओके, यहाँ पे J into J plus one होता है, ये आपका फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे अगर आप कैलकुलेट करोगे तो सबसे पहले जो हमने यहाँ पे जी फाइंड कर लिया, अब यहाँ पे देखो म्यू का वैल्यू क्या हो जाएगा, G G into J into J plus one formula हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो सॉल्व करोगे तो यहाँ पे जो है टू पॉइंट फाइव थ्री हो जाएगा। यहाँ पे मैंने ये फॉर्मूला को आपको यहाँ पे काटने बोला था, ये यहाँ पे मेरी मिस्टेक थी, उसके लिए सॉरी। यहाँ पे ये मैग्नेटिक मोमेंट का एक्चुअल फॉर्मूला है, मैंने यहाँ पे जी के लिए मतलब बता रहा था आपको, ओके। तो ये चीज़ आप ध्यान देना, ये आपका यहाँ पे मैग्नेटिक मोमेंट का जो है आपका यहाँ पे ये फॉर्मूला होता है mu is equal to G into J into J plus one and G का वैल्यू जो यहाँ पे होता है ना आपका इस फॉर्मूले के थ्रू आप कैलकुलेट कर सकते हो। एंड सिमिलरली जो है आप यहाँ पे एक आध एग्जांपल के लिए कैलकुलेट कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ नोट कराना चाहता हूँ। कभी कभी क्या होता है ना, जो एल एन थ्री प्लस होता है, इसका अगर आप वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो 3.5 आता है, लेकिन ऑब्जर्व जो किया गया है ना, जो एक्सपेरिमेंटल या फिर एक्चुअल वैल्यू होता है वो आपका 3.4 एंड 3.6 के बीच में जो है फ्लक्चुएट करता है। तो एग्जामिनेशन में जो है कभी कभी आपको जो है 3.5 ना देके 3.6 भी दे सकता है। एंड दूसरा ई यू थ्री प्लस का अगर आप कैलकुलेटेड वैल्यू देखोगे ना तो वो आता है आपका जीरो, लेकिन एक्चुअल वैल्यू जो होता है आपका 3.3 से जो है 3.5 के बीच में जो है फ्लक्चुएट होता है। And S M three plus के बारे में बात करोगे तो ये होता है 0.85 कैलकुलेटेड वैल्यू, लेकिन एक्चुअल जो होता है आपको यहाँ पे जो आप करोगे यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल, ये 1.4 से जो है 1.7 बोर मैग्नेटोन के बीच में होता है। तो एग्जामिनेशन में आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसकी कैलकुलेटेड वैल्यू जो होती है, किसकी कैलकुलेटेड वैल्यू होती है वो एक्चुअल वैल्यू से जो है कम होती है या फिर डिफरेंट होती है। तो E U three plus and S M three plus का जो है आपका वैल्यू यहाँ पे डिफरेंट होता है। एंड यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो मैंने यहाँ पे ई यू थ्री प्लस का जो है वैल्यू कैलकुलेट कर दिखाया है, जीरो आया है। अब इस चीज़ को पहचाने कैसे कि एग्जामिनेशन में जो हमें पूछा क्या गया है, तो देखो एग्जामिनेशन में जो है अगर मान लो यहाँ पे ई यू का जो वैल्यू है तीन तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो, एक एस टी पी पे, एक एन टी पी पे, एक जीरो डिग्री सेल्सियस पे। अब एस टी पी मतलब क्या होता है, एस टी पी मतलब होता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, यानी zero degree Celsius and one bar. मतलब zero degree Celsius and one bar मतलब वन एंड थ्री तो सेम कंडीशन हो गया। मतलब एग्जामिनेशन में जो है अगर आपको एस टी पी दे दे या फिर जो है जीरो डिग्री सेल्सियस में कैलकुलेट करने बोले तो आप यहाँ पे फॉर्मूला वाला पुट करोगे जो आपने कैलकुलेट किया है यानी जीरो। लेकिन अगर आपको जो है एन टी पी पे पूछ लेना तो एन टी पी पे जो है आप 3.3 से जो है 3.5 वाला आंसर मार्क क्या आओगे, इस चीज़ को आप ध्यान देना, ओके। यहाँ पे कब कौन सा आंसर करना है ये चीज़ मैं आपको यहाँ पे समझा दिया। यहाँ पे देखो एनटीपी एक चीज मैं बोलना भूल गया, ये होता है normal room normal temperature and pressure यानी 25 डिग्री सेल्सियस और रूम टेम्परेचर जहाँ पे प्रेजेंट होता है उसे हम बोलते हैं एनटीपी। अब बात करने वाले हम यहाँ पे लेंथेनाइड कंट्रैक्शन के बारे में, कॉन्ट्रैक्शन के बारे में। तो लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन मेनली होता क्या है कि लेफ्ट टू राइट जब जाओगे यहाँ पे तो क्या होता है, एफ यहाँ पे जो है एफ ऑर्बिटल्स आते हैं एंड आपको पता है कि एस का जो है शील्डिंग इफेक्ट ज़्यादा होता है, देन उसके बाद पी का होता है, देन आपका डी का होता है, देन आपका एफ का होता है। तो यहाँ पे एफ का शील्डिंग इफेक्ट होने कम होने के कारण जो है अगर आप लेफ्ट टू राइट अगर जाते हो तो साइज जो है डिक्रीज करते जाता है। मतलब lanthanide contraction is the decrease in the size of the lanthanides from left to right जब आप मूवमेंट करते हो in the periodic table due to poor shielding of जो है फोर एफ ऑर्बिटल्स का, इसीलिए जो है यहाँ पे लेफ्ट टू राइट मूव करने से जो है लेंथेनाइड्स का जो है साइज डिक्रीज करते जाता है, ओके, साइज जो है डिक्रीज करते जाता है। अब यहाँ पे बात करने वाले कुछ कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में जिसके ऊपर मैं आपको एग्जाम से जो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। सबसे पहला क्या है, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट के बारे में। तो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट के बारे में अगर बात करें तो लेफ्ट टू राइट जो है डिक्रीज करता है, ओके। जब आप लेंथेनियम के के साथ में जो राइट में जाओगे ल्यूटेटियम तक में, तो यहाँ पे मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट जो है डिक्रीज करता है। Chemical properties of lanthanides are जो है ऑलमोस्ट सिमिलर हो जाता है, मतलब लेफ्ट टू राइट जाओगे तो केमिकल प्रॉपर्टीज जो है लगभग जो है सिमिलर हो जाता है। एंड ये लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन के कारण क्या होता है ना, जो four D and five D यहाँ पे जो है सीरीज जो होते हैं ना ऑलमोस्ट सेम जो है आपका सेम सिमिलर प्रॉपर्टीज हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ पे वेनेडियम, जिरकोनियम एंड हॉफमियम के अगर आप केसेस की बात करोगे तो जिरकोनियम एंड हॉफमियम के जो है यहाँ पे लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन के कारण जो है जिरकोनियम एंड हॉफमियम का साइज जो है आपका यहाँ पे सेम हो जाता है एंड केमिकल प्रॉपर्टीज वगैरह सेम हो जाते हैं, बिकॉज ये आपका जो है लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन के कारण ऐसा होता है। तो ये चीज़ आप याद रखना, एग्जाम्स में आपको इसके ऊपर में जो क्वेश्चन पूछ जाते हैं कि किसकी प्रॉपर्टीज या फिर साइज जो है अप्रोक्स सेम होगी, तो जिरकोनियम हॉफमियम एंड सिमिलरली जो है आप बाकी के भी four D and five D किस तरीके से कर सकते हो कुछ कुछ के। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, basicity decreases from left to right, मतलब लेफ्ट टू राइट जाओगे ना तो बेसिसिटी डिक्रीज करता है, मतलब एसिडिटी जो है, एसिडिटी जो है इंक्रीज करता है, याद रखना। मतलब लेंथेनियम में जो है एंड ल्यूटेटियम में जो है सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन है अगर आपको पूछा जाएगा तो आप क्या बोलोगे, ल्यूटेटियम सबसे ज़्यादा एसिडिक है। अब एग्जाम्स में एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा फेमस है, आपको क्या करता है, A L O H whole three दिया हुआ है and L A O H whole three दिया हुआ है, okay, and L U O H whole three दिया हुआ होता है, ओके। तो इस तरीके से क्वेश्चन आप पूछा जाता है एंड इनमें सबसे ज़्यादा बेसिक कौन होगा, तो ये होता है आपका एल्यूमिनियम, ओके। ये चीज को याद रखना, एल्यूमिनियम होता है ड्यू टू देयर जो है amphoteric character, okay, amphoteric character, amphoteric character के कारण जो है ये सबसे ज़्यादा बेसिक होता है। तो ये याद रखना एल्यूमिनियम वाला कॉम्प्लेक्स सबसे ज़्यादा होता है, ये चीज़ आप नोट भी कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्टेबल की अगर आप बात करोगे तो स्टेबिलिटी जो है आपका मैंने बताया यहाँ पे क्या है कि left right melting and boiling point जो है आपका क्या होता है, डिक्रीज करता है, शायद मैंने डिक्रीज ही कहा था, यस डिक्रीज करता है, ओके। सिमिलरली जो यहाँ पे अगर स्टेबिलिटी की बात करोगे तो ये चीज़ें होती है, मैंने बताया आपको लेफ्ट राइट जो है सबसे लीस्ट बेसिक ल्यूटेटियम होता है एंड सबसे ज़्यादा बेसिक जो है आपका यहाँ पे लेंथेनियम होता है। इस केसेस में अगर आप बस लेंथेनाइड सीरीज की अगर बात करोगे। अब यहाँ पे केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में अगर हम बात करें तो जो आपका लेंथेनाइड्स होता है ऑक्सीजन से रिएक्शन करे, करने के बाद में जो है L N two O three का फॉर्मेशन करता है एंड एक्सेप्ट जो है सी ई जो होता है ना, सी ई जो होता है C E four plus fulfilled होता है, इसलिए सेरियम जो होता है ऑक्सीजन साथ रिएक्शन करने के बाद में जो है सी ई टू ओ फोर का फॉर्मेशन करता है, जिससे जो है सी ई ओ टू भी आप इसे लिख सकते हो। तो इसके ऊपर में जो है आपको एग्जाम से क्वेश्चन देखने को मिलता है। एंड नेक्स्ट क्या है, लेंथेनियम जो है हाइड्रोजन साथ जब आप रिएक्शन करोगे तो ये एल एन एच टू का जो है फॉर्मेशन करता है, जो कि इलेक्ट्रिसिटी जो है आपका कंडक्ट कर सकता है। अब ऐसा क्यों, बिकॉज आपको पता है लेंथेनाइड जो है प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट होते हैं, लेकिन यहाँ पर जब प्लस टू में होता है तो ये ऐसा कैसे पॉसिबल है। तो देखो ये एक्चुअली एग्जिस्ट करता है L N plus three H minus whole two electron के रूप में यहाँ पे ये एग्जिस्ट करता है। एंड दिस इलेक्ट्रॉन के कारण जो है ये आपका इलेक्ट्रिसिटी जो है आपका देखो free electron is responsible for the electricity conduction, इसी इलेक्ट्रॉन के कारण जो है ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन, कंडक्शन करता है, ओके।
And if if an electron behave as an anion it is जो है आपका मेटल इलेक्ट्रोड होता है। ओके, ये चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्या है, जो यहाँ पे एल एन यहाँ पे आपको एच टू दिया हुआ है, जब इसे हीट करते हो हाई हाई प्रेशर पे तो ये एल एन एस थ्री में कन्वर्ट हो जाता है। एंड ये जो होता है does not conduct electricity because यहाँ पे जो है ये L N three plus and यहाँ पे जो है आपका प्रेजेंट होता है थ्री एच माइनस के फॉर्म में। अब ऐसा फॉर्म होने के कारण जो है यहाँ पे कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं बचते हैं, इसलिए ये आपका जो है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान देना। अब हम बात करने वाले हैं हेलाइड्स के बारे में। तो हेलाइड्स के बारे में बात करो तो यहाँ पे एल एन एक्स थ्री के फॉर्म में होता है, जहाँ पे X fluorine chlorine bromine iodine हो सकता है। लेकिन कभी कभार क्या होता है, कोई कॉम्प्लेक्सेस जो होते हैं, जब आप लेंथेनाइड्स को एल एन एक्स थ्री के साथ में जब ट्रीट करोगे to L N X three के साथ में, तो ये एल एन एक्स टू के जो है फॉर्म कर देते हैं। तो यहाँ पे example L A I two and C E I two, जो कि आपका जो है यहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन फिर से जो है आपके प्रेजेंट हो जाते हैं एंड इसे हम बोलते हैं मेटल इलेक्ट्राइट्स। क्या बोलते हैं? मेटल मेटल इलेक्ट्राइट्स, because जो है आपके ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं एंड मेटल जो है लस्चर भी आप इसे कह सकते हो। तो ये दोनों कॉम्प्लेक्सेस के बारे में आप याद रखना। एग्जाम्स में जो है आपको ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, इसके बारे में जो आपको एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अब बात करने वाले हैं हम यहाँ पे कलर एंड स्पेक्ट्रा के बारे में। तो देखो जो यहाँ पे जो डी डी ट्रांजिशन होता था ना, मतलब जो आपने यहाँ पे जो कोऑर्डिनेशन पढ़ा था डी ब्लॉक एलिमेंट, तो उसका जो यहाँ पे पीक होता है ये थोड़ा ब्रॉड होता है। ऐसा इसीलिए होता है ड्यू टू जो है आपका वाइब्रोनिक कपलिंग कपलिंग के कारण जो है आपका यहाँ पे क्या होता है डीडी, यहाँ पे जो है डीडी का जो यहाँ पीक होता है इस तरीके से ब्रॉड होता है। तो आपको एग्जाम्स में ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि किसका ब्रॉड पीक होता है, तो डीडी का होता है। एंड शार्प पीक क्या होता है यहाँ पे, ये होता है देखो जो एफएफ का होता है ना, एफएफ ट्रांजिशन का, वो होता है आपका शार्प पीक होता है। ये शार्प और जो है शार्प शार्प पीक होता है because यहाँ पे वाइब्रोनिक कपलिंग जो है नहीं होता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान देना, शार्प होता है एफ का एंड डी जो होता है, डी का होता है यहाँ पे ब्रॉड होता है। अब एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे कलर के बारे में मैं आपको यहाँ बता दूं। कलर के लिए अगर आप चेक करोगे, देखो यहाँ पे मैंने कलर के बारे में आपको बताया हुआ है, आप ये कलर्स जो है आप यहाँ पे याद रख सकते हो। सिंपली जो है यहाँ पे देखो जो F zero and F fourteen का जो है लगभग सेम कलर होता है, F one and F thirty, मतलब क्या करना है आपको एफ वन से एफ सेवन ऐसे लिख लेना है एंड यहाँ पे जो है आपको क्या करना है यहाँ पे इस तरीके से आपको कर लेना है। ओके, मतलब एफ सेवन का फिर से देखो यहाँ पे सेम कलर हो जाएगा एंड यहाँ पे इस तरीके से जो है इन इनका जो है कलर, मतलब यहाँ पे नॉर्मली मैं आपको कलर दिखाना चाहता हूँ, अगर याद नहीं रहता तो कोई बात नहीं, because आपको एग्जाम में कभी भी कलर के ऊपर में क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। अब देखो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें याद रखना, जो एफ जीरो होता है, F seven and F fourteen जो होता है, ये तीनों कंपाउंड जो है आपके यहाँ पे क्या होते हैं, कलरलेस होते हैं। ओके, ये कंपाउंड जो है कलर्स कलरलेस होते हैं because this compound due to जो है ड्यू टू आपका एफ एफ ट्रांजिशन जो कि होता है, यहाँ पे देखो इन कॉम्प्लेक्सेस में क्या होता है, एफ एफ ट्रांजिशन होता है। अब एफ एफ ट्रांजिशन होने के कारण जो है ये आपका लेपोरेट फॉर्बिडन हो जाते हैं। ओके, एंड यहाँ पे जो है पेल येलो, ओके।
यहाँ पे अगर आप चेक करोगे दीज जो है these colours are due to F F transition. जो भी जो भी यहाँ पे कॉम्प्लेक्सेस में जो कलर है ना, यहाँ पे जो भी कॉम्प्लेक्सेस कलर आते हैं ये आपके जो है क्या होते हैं, ये आपके एफ एफ ट्रांजिशन कारण आते हैं, बिकॉज जो है आपके ये आपके लेपोरेट फॉरबिडन होते हैं। बिकॉज आपको पता है देखो एफ से एफ के बीच में जो आपको ट्रांजिशन करोगे, एफ के एफ एंड एफ के बीच में जो आप ट्रांजिशन करोगे तो यहाँ पे क्या है डेल्टा एल की वैल्यू जो है आपकी जीरो आ जाएगी एंड डेल्टा एल की वैल्यू वैल्यू जो है आपकी जीरो हो जाने के कारण जो है ये आपका लेपोरेट जो है फॉरबिडन हो जाता है। एंड यहाँ पे देखो F seven F zero and F fourteen जो है ये आपका स्पिन फॉरबिडन होता है। एंड एफ जो आपको यहाँ पे इस केस दिया हुआ है, एफ वन केस दिया हुआ है, तो इस केस में जो है four F to five D transition होता है इन यूवी रीजन। ये चीज़ को जो है आप यहाँ पे ध्यान देना। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें के बारे में हम यहाँ बात करते हैं C E three plus and T B three plus के बारे में। तो देखो इन दोनों केसेस में क्या होता है ना, फोर एफ टू जो है फाइव जो है डी ट्रांजिशन होता है। ये क्या करते हैं ना, सोज एक्सेप्शनली जो है स्ट्रॉन्ग एब्जॉर्प्शन शो करता है ये दोनों कॉम्प्लेक्सेस इन यूवी रीजन में, ये चीज़ याद रखना। अब रीजन के बारे में बात करें तो फोर एफ जो है एंड फाइव डी ट्रांजिशन क्या होता है ना, ये लेपोरेट अलाउड होता है। बिकॉज ऐसा क्यों, बिकॉज डेल्टा एल की वैल्यू जो है यहाँ पे आपका माइनस वन होता है। बिकॉज यहाँ पे देखो एफ के लिए जो है आपका यहाँ पे थ्री हो गया एंड फाइव डी के लिए हो गया आपका टू हो गया, यहाँ पे एन की यहाँ पे जो है एल की वैल्यू जो है यहाँ पे थ्री एंड टू हो गया एंड यहाँ पे टू माइनस थ्री मतलब माइनस वन हो गया, मतलब delta L is equal to जो है यहाँ पे आपको क्या आ गया माइनस वन आ गया, मतलब ये आपका लेफ्ट अलाउ हो गया। सिमिलरली सी थ्री प्लस का अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे तो ये four F one five D zero and six S zero होता है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, एफ से जो है डी में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो जाता है, देखो four F zero and five D जो है आपका इस केस में जो है फाइव डी जो है आपका इस केस में वन हो जाता है। अब फाइव डी वन होने के कारण जो है यहाँ पे देखो क्या हो गया, यहाँ पे एफ टू डी जो है आपका ट्रांजिशन हो गया इस केसेस में। अब यहाँ पे सिमिलरली जो है यहाँ पे आप चेक करोगे टी बी थ्री प्लस के लिए तो यहाँ पे जो है आपका फोर एफ एट दिया हुआ है, तो फोर एफ एट से जो है डी में एक इलेक्ट्रॉन इस तरीके से ट्रांजिशन हो जाता है एंड उसके बाद में जो है आपका हाफ फील्ड हो जाता है। तो ये यहाँ पे क्या हुआ, ओके, यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे एफ टू डी, यहाँ पे जो है एफ टू डी ट्रांजिशन हो गया। अब यहाँ पे जो है एफ टू डी ट्रांजिशन होने के कारण जो है ये भी पीक जो है आपके ब्रॉड एंड इंटेंस हो जाते हैं, बिकॉज आपका जो है ये लेपोरेट एंड स्पिन अलाउ जो है बोथ हो जाते हैं। ओके, एंड यहाँ पे दो लास्ट इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ, C E four plus and S M two plus के बारे में। जो इसका कलर होता है ऑरेंज येलो एंड इसका कलर होता है आपका ब्लड रेड कलर एंड दोनों जो है यहाँ पे ये एल एम सी डी एंड ये आपका एम एल सी डी कारण जो है ये आपका कलर होता है। तो यहाँ पे जो है हमारा खत्म होता है एफ ब्लॉक एलिमेंट, जिसमें जो है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जिसके ऊपर जो आपको एग्जाम्स में लगभग क्वेश्चन देखने को मिलते हैं एंड उम्मीद है इससे जो है आपको कुछ हद तक जो है एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए हेल्प मिलेगी। एंड मिलते हैं इस तरह के वीडियोस साथ में नेक्स्ट के वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।